हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। आज एक और नए केस स्टडी के साथ हाजिर हूँ। ये केस स्टडी ये है कि एक, एक गाड़ी है जिसकी पॉलिसी वैलिड है और गाड़ी का जो एक्सीडेंट डेट है आप देख पा रहे होंगे 10 फरवरी 2023। मान लेते हैं ये गाड़ी है, ये गाड़ी है, ठीक है, और एक्सीडेंट डेट है 10 फरवरी तेईस, ठीक। पॉलिसी पीरियड 13 अगस्त 2022 से 12 अगस्त 2023, इसका मतलब ये है कि पॉलिसी वैलिड है, ठीक है, but claim rejected, claim reject हो गया। क्यों रिजेक्ट हुआ और क्यों 99.9% कस्टमर अवेयर नहीं है इंश्योरेंस के इस पॉलिसी से। तो दोस्तों बात करता हूँ 2018 के बाद की जितनी इंश्योरेंस हुई, ठीक है, उसकी इंश्योरेंस थर्ड पार्टी जो कार में है वो तीन साल के लिए कर दिया गया था और बाइक के केस में फाइव ईयर के लिए मैंडेटरी हो गया था थर्ड पार्टी इंश्योरेंस। तो उसी तरह की केस ये है। देखिए गाड़ी है 2020 की, थोड़ा सा जूम करता हूँ, गाड़ी है 2020 की, ठीक है, और वैलिडिटी देखता हूँ क्या है, तेरह अगस्त बाईस से बारह अगस्त 2023। Date of accident, date of accident क्या था, दस फरवरी तेईस, ठीक है। तो अब क्यों क्लेम नहीं मिला ये देखने वाली बात है। डेट ऑफ एक्सीडेंट 10 फरवरी तेईस है और पॉलिसी 13 अगस्त 2022 से 12 अगस्त 2023 है, तो इस कवरेज पीरियड में तो है डेट ऑफ एक्सीडेंट, तो क्लेम क्यों नहीं मिला? देखिए क्लेम इसलिए नहीं मिला, आप देखिए ये क्या है, पॉलिसी है stand alone, stand alone own damage private car insurance policy, मतलब इस पॉलिसी में ओनली ऑन डैमेज कवरेज है, ठीक है। तो कोई भी गाड़ी Indian motor vehicle, Indian motor vehicle act के तहत कोई भी गाड़ी रोड पे, भारत के रोड पे तभी चलेगी जब उस, उसका थर्ड पार्टी इंश्योरेंस करा हुआ हो, मतलब रोड पे चलने के लिए थर्ड पार्टी इंश्योरेंस होना चाहिए। तो आप कहेंगे कि तीन साल का तो इंश्योरेंस करा हुआ है, ठीक है, तीन साल का करा हुआ है, लेकिन आप देखिए कहाँ lapsed हो रहा है। प्रीवियस इंश्योरेंस देखिए, गौर कीजिए, ये है अदर लाइबिलिटी पॉलिसी। जो अदर लाइबिलिटी पॉलिसी है वो है SBI general insurance company से, और इसका पीरियड क्या है, वैलिडिटी पीरियड देखिए तेरह जनवरी बीस से बारह जनवरी तेईस, ठीक है। और गाड़ी का एक्सीडेंट कब हुआ? फरवरी तेईस में। मतलब ये है कि जब गाड़ी की एक्सीडेंट हुई तब गाड़ी का ऑन डैमेज पॉलिसी तो वैलिड है, लेकिन थर्ड पार्टी पॉलिसी वैलिड नहीं है, इस वजह से क्लेम नहीं दिया गया। और थर्ड पार्टी पॉलिसी मैंडेटरी है व्हीकल को रोड पे चलने के लिए। क्लियर है? थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, समझते हैं। गाड़ी देख लीजिए, वेन्यू गाड़ी है, नाइन नाइन एट सी सी का है, टू थाउजेंड ट्वेंटी का गाड़ी है, ठीक है। अब ऐसा गैप कैसे हो गया ये समझने वाली बात है। पॉलिसी पीरियड 12 जनवरी तेईस में ख़त्म हो गया थर्ड पार्टी का, और ऑन डैमेज अगस्त में ख़त्म होनी है, 12 अगस्त 2023। ऐसा गैप कैसे हो गया ये समझना चाहता हूँ। तो इसको समझने के लिए कस्टमर से कंसल्ट करने के बाद ये पता चला कि कस्टमर्स का पहला इंश्योरेंस पहला इंश्योरेंस क्या था, जनवरी 20 से जनवरी 20 से इक्कीस पहला इंश्योरेंस रहा, ठीक है। और फिर जनवरी इक्कीस से 22 दूसरा इंश्योरेंस रहा। उसके बाद यहाँ कस्टमर्स छः सात सात महीना का लगभग गैप ले लिए। कस्टमर्स का कहना था कि बाहर चले गए थे कस्टमर्स, फॉरेन चले गए थे, ठीक है। तो सात मंथ कस्टमर की गाड़ी घर में रह गई। अब सात मंथ घर में रह गया। अब कस्टमर आए वापस तो इंश्योरेंस को रिन्यूअल कराने आए। तो क्योंकि रिन्यूअल के समय अगर थर्ड पार्टी जो पॉलिसी है वो दस दिन भी वैलिड रहेगा तो ओनली ऑन डैमेज ही इंश्योरेंस होगा, ठीक है। तो यहाँ रिन्यूअल के समय उसकी जो पॉलिसी थी, मतलब अगस्त में वो रिन्यूअल कराने आए तो जनवरी में थर्ड पार्टी लैप्स हो जाना था। अब करना ये था कि जनवरी में कस्टमर को अलग से थर्ड पार्टी का पॉलिसी ले लेना था, चाहे किसी भी कंपनी से, ठीक है। थर्ड पार्टी पॉलिसी में क्या पड़ता, नाइन नाइन एट सी सी का है, टू जीरो नाइन फोर पड़ता, टीपी रेट ये है, टीपी रेट टीपी रेट है two zero nine four plus tax. मोटा मोटी तेईस चौबीस सौ रुपया लगा करके बारह जनवरी को जो लैप्स हुआ तो उस समय इसको करा लेना था कस्टमर को, जो कि तेरह जनवरी तेईस से चौबीस तक चलता, ठीक है। और कई कस्टमर्स इस तरह से कराते भी हैं, नहीं क्योंकि जानकारी कम रहती है। नॉर्मली मैंने जैसे लिखा कि 99.9 परसेंट कस्टमर को ये पता नहीं होता है, इंश्योरेंस हो गया मतलब एक साल का इंश्योरेंस हो गया, ये समझते हैं, ठीक है। बहुत सारे कस्टमर्स का इस तरह से फ्लक्चुएशन हो जाता है क्योंकि थर्ड पार्टी तो तीन साल लगातार हो जाता है और बीच में ऑन डैमेज पॉलिसी ब्रेक हो जाती है।
तो दोनों को अलग अलग मेंटेन करना पड़ता है। अब दोनों को अलग मेंटेन करने से अच्छा क्या होता है कि अगला जैसे ऑन डैमेज का रिन्यूअल जाएगा तो क्योंकि व्हीकल सेल डेट से तीन साल से ज़्यादा है तो ऑटोमेटिक वो कंप्रीहेंसिव पकड़ लेगा। तो थोड़ा जैसे मान लेते हैं छः महीना का कंप्रीहेंसिव एडिशनल देना पड़ेगा, जैसे टीपी सॉरी टीपी एडिशनल देना पड़ेगा, जैसे टीपी रेट ये अगर टीपी करवा लेते हैं तेरह जनवरी तेईस से चौबीस तो जब ये बारह अगस्त तेईस से जब रिन्यूअल कराते हैं तो वहाँ कंप्रीहेंसिव ही इसका इंश्योरेंस होता और कंप्रीहेंसिव ही पकड़ता। हालाँकि ओडी ऑप्ट कर सकते हैं, बहुत सारी कंपनी ओनली ओडी देती है, लेकिन टीपी को मेंटेन करना होता है। तो ये थर्ड पार्टी पॉलिसी को मेंटेन करने से अच्छा है कि ये जनवरी तेईस से बारह, तेरह जनवरी तेईस से थर्ड पार्टी ले लेते हैं, दो हज़ार चौरानवे रुपया प्लस टैक्स एडिशनल ले लेते हैं। और जैसे अगस्त में अगली रिन्यूअल होता तो वहाँ पे थोड़ा सा समझिए थर्ड पार्टी का लॉस बियर कर लेते हैं कस्टमर और वहाँ पे कंप्रीहेंसिव चलाना शुरू करते हैं। कंप्रीहेंसिव कहा जाए तो ऑन डैमेज पॉलिसी और थर्ड पार्टी पॉलिसी एक साथ जब हो तो उसे कंप्रीहेंसिव कहते हैं। तो पता ये चला कि जब भी गाड़ी की एक्सीडेंट होगी और अगर आपको क्लेम लेना है तो एक्सीडेंट डेट पर थर्ड पार्टी इंश्योरेंस जो लाइबिलिटी पॉलिसी होती है वो और ओनली और ऑन डैमेज इंश्योरेंस दोनों वैलिड होना चाहिए सेम टाइम। ठीक है, तो आशा करते हैं डाउट क्लियर हो गया होगा। Thank you.